Hello everyone, my name is Trivesh and watching my YouTube channel. आज की इस वीडियो में भी बहुत अच्छे यूज़फुल और बहुत ही थोड़ा सा मैंने अब कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़े से ना टफ सेंटेंसेस में लेकर आऊँ बीच बीच में, मतलब बहुत ही हल्के से, ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल ही आपको समझ में ना आए, तो ताकि ऐसे सेंटेंसेस जो मैं थोड़े कम वक्त में आपको समझा भी सकूँ, आपको समझ में भी ईजिली आ जाए। सो इस तरह के सेंटेंस के साथ मैं फिर आपके सामने हाजिर हूँ। सेंटेंसेस थोड़े बड़े भी हैं, छोटे भी हैं, हर तरीके के आपको मिलेंगे। बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, काफ़ी सारी चीज़ आपको सीखने को मिलेंगी। तो चलिए पहले सेंटेंस से वीडियो शुरू करते हैं। देखिए पहला यहाँ सेंटेंस है, मैं उन कुछ भाग्यशाली लोगों में से एक रही हूँ। अब ये कब से रही है, ऐसा तो नहीं है ये प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस सेंटेंस है क्या कि ये चीज़ अभी प्रेजेंट में कॉन्टिन्यू है, नहीं, ये पहले से होती आ रही है, मतलब मैं बचपन से रही हूँ, एक तरीके से एक सेंस आता है बचपन से रही हूँ, वो वाला सेंस, ठीक है। सो यहाँ पर हैज़ बीन have been का यूज़ होता है, ठीक है। सो डूअर फिर आएगा हैज़ बीन have been, अब फिर वो क्या रही है, ठीक है। अब देखो इसका फॉर्मूला अगर आप ये देखो कि ये हैज़ बीन have been वाला एक सिंपल सेंटेंस है, कुछ एक्शन नहीं है, ठीक है। सो यहाँ कौन रहा है, फिर मेन वर्ड, फिर वो कब से रहा है, इस तरीके से वो क्या रहा है, वो वाला सेंस। सो मैं उन कुछ भाग्यशाली में से एक रही हूँ। सो किस पर काम हुआ, मुझ पे आए, मेन वर्ड have been. अब मैं क्या रही हूँ, उन भाग्यशाली लोगों में से एक। So one of those few, कुछ भाग्यशाली लोगों में से one of those few lucky people या फिर लकी वंस। वन का मतलब आता है वाले, कुछ लोग, उस तरीके से वन का सेंस चला जाता है, ठीक है। सो, आ, जैसे मैं बोल दूँ ना किसी को भी कि टॉल वंस, ठीक है, तो टॉल वन मतलब लंबे लोग, लंबे वाले, इस तरीके से लंबे लोग मेरे साथ आ जाओ, वो वाला। सो मैं उन कुछ भाग्यशाली लोगों में से एक रही हूँ। So I have been one of those few lucky ones, ठीक है। अब वन ऑफ those का जब भी हम यूज़ करेंगे, वन ऑफ का जब भी हम यूज़ करेंगे, तो जो आगे टर्म आएगी ना वो हमेशा प्लूरल आएगी। अगर मुझे बोलना हो मेरे, मेरा एक दोस्त, so one of my friend नहीं आएगा, वन ऑफ my friends आएगा कि मेरे दोस्तों में से एक। ये कॉमन, एक छोटी सी कॉमन गलती है जो मैंने बहुत से लोगों को करते हुए देखा है कि वो कैसे बोलते हैं कि वन ऑफ my friend, ऐसा नहीं होता है, वन ऑफ my friends होता है। जिनके पास बहुत अच्छा जीवन था, ठीक है। अब इसका मतलब मैं उन कुछ भाग्यशाली लोगों में से एक रही हूँ जिनके पास बहुत अच्छा जीवन था। अब किसी के पास कुछ था, किसी के पास कुछ है, ये सेंटेंस होते हैं इंडेफिनिट वाले। कुछ अगर है मेरे पास कुछ है, मेरा कुछ है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट, मेरा कुछ था, मेरे पास कुछ था, पास्ट इंडेफिनिट, मेरे पास कुछ होगा, वो वाला सेंस फ्यूचर इंडेफिनिट। ये चीज़ समझ में आई। सेकंड चीज़, यहाँ पर एक्शन होता है हैव, ठीक है, हैव। अब यहाँ पर जो सेंटेंस है था आ रहा है तो पास्ट इंडेफिनिट में सेंटेंस बनेगा, एक्शन है हैव, कि जिनके पास बहुत अच्छा जीवन था। अब यहाँ पर डूअर कौन है, जिनके मतलब लोगों की बात कर रहे हैं, सो हु का यूज़ होगा। किसी चीज़ की बात करते तो विच का यूज़ होता, सो हु, ठीक है, यह है डूअर। मेन वर्ड लगेगा did, action है have, did छुपा हैव में और हैव की सेकंड फॉर्म बन गई हैड, ठीक है। Who had, जिनके पास था, एक बहुत अच्छा जीवन, अ प्रिविलेज्ड लाइफ। अब प्रिविलेज का मतलब क्या होता है कि मतलब किसी चीज़ से जो वंचित नहीं रहते, अवंचित, कि मतलब सारी सुख सुविधाएं जिनको मिलती हैं वो चीज़ प्रिविलेज में आती है, ठीक है। कि किसी चीज़ का बहुत अच्छा एक मौका, एक बहुत अच्छी ज़िंदगी, एक वो वाला सेंस आता है कि जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि भाई मुझे ये प्रिविलेज मिला आप लोगों को पढ़ाने का, मतलब एक बहुत अच्छा मौका मिला, एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, सो प्रिविलेज में सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। सो जिनके पास बहुत अच्छा जीवन था, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस गया, who had a privileged life. अब प्रिविलेज के अंदर ईडी लगा हुआ है क्योंकि लाइफ उस सिचुएशन के अंदर थी, प्रिविलेज्ड लाइफ, ठीक है। Privilege of living a life इस तरीके से, ठीक है, कि मुझे एक जीवन जीने का बहुत अच्छा मौका मिला, वो तो एक अलग हो गया। प्रिविलेज्ड लाइफ, एक अच्छी ज़िंदगी। मेरा जन्म और पालन पोषण मुंबई में हुआ था, ठीक है। अब ये सेंटेंस होने के लिए आप हैपन का यूज़ करके लगाओगे तो बहुत सेंटेंस घूम के बनेगा। अब ये सिंपल सेंटेंस है, जैसे पास्ट के सिंपल में चला जाएगा, I was born and brought up in Mumbai, कि मेरा पालन पोषण मुंबई में ही हुआ था। सो I was born, मैं पैदा हुई थी, ठीक है, एंड ब्रॉट अप, ठीक है, इन मुंबई, मैं मेरा पालन पोषण मुंबई, मुंबई में ही हुआ था। मेरे पापा को एक शो में आमंत्रित किया गया था और उन्हें मेरे बारे में कुछ बातें कहने के लिए कहा गया था। सेंटेंस ही ध्यान से देखना, मैंने जानबूझ के लिया क्योंकि इसमें पैसिव सेंटेंसेस की आपको फॉर्मेशन मिलेगी। मेरे पापा एक को एक आमं-, एक शो में आमंत्रित किया गया था, ठीक है, पास्ट का सेंटेंस है, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, पैसिव। ऐसे सेंटेंसेस में वॉज और वर का यूज होता है पैसिव में, ठीक है जी। अब यहाँ पर पैसिव का रूल क्या होता है, मैंने कई बार बताया हुआ है, किस पर काम हुआ था, फिर मेन वर्ड, फिर उन पर क्या काम हुआ था, उसकी थर्ड फॉर्म। सो यहाँ पर मेरे पापा को एक शो में आमंत्रित किया, किया गया था, काम किस पर हुआ, पापा पे, ठीक है। काम क्या था, आमंत्रित किया गया था, किसको किया गया था, पापा को। तो यहाँ पर जो पापा है ये हो गए मेरे पापा, ये यहाँ पर हो गए आपका जिन पर काम किया गया था, ठीक है। फिर आएगा मेन वर्ड, फिर उन पर क्या काम हुआ था, उसकी थर्ड फॉर्म, ठीक है। सो किस पर काम हुआ, my dad, main word आया वॉज, उन पर क्या काम हुआ, उनको आमंत्रित किया गया था, मतलब इन्वाइट किया गया था। इन्वाइट की third form invited, my dad was invited, मेरे पिताजी को, मेरे पापा को आमंत्रित किया गया था इन अ शो, एक शो में। और <clears throat> and उन्हें मेरे बारे में कुछ बातें कहने के लिए कहा गया था, मतलब कुछ बातें कहने के लिए कहा। अब देखो, कोई भी चीज़ जब हम किसी को कुछ करने के लिए कहते हैं और वो ऑर्डर भी ना हो लेकिन हम चाहते हैं कि वो चीज़ कहे, तो ऐसी जगह हम आस्क का यूज़ करते हैं, ठीक है। क्या, जैसे मैं बोलूँ ना कि भाई एक काम करो, उसके पास जाओ और उससे कहो कि मेरे लिए पानी का ग्लास लेकर आए। अगर मैं बोलूँगा go to him and order him, ये चीज़ तो बड़ी अजीब लगेगी ना। So go to him and ask him to bring a glass of water for me, इस तरीके से सेंटेंस बनता है आस्क का यूज़ करके। तो उनको कहा गया था, मतलब आस्क, वही वाला सेंस आएगा, ठीक है। उन्हें मेरे बारे में कुछ बातें कहने के लिए कहा गया था, किसने कहा, उस चीज़ से लेना देना नहीं है, कहा गया था।
ठीक है। सो ये भी, ये भी सेंटेंस आपका पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव सेंटेंस है। किस पर काम हुआ? उन पर। सो ही मेन वर्ड आया वॉज। अब उन पर क्या काम हुआ? उन्हें कहा गया था। So he was ask, ask की थर्ड फॉर्म आस्क्ड आ जाएगी। He was asked, उन्हें कहा गया था क्या चीज़ करने के लिए, कोई चीज़, कुछ चीज़ कहने के लिए। To say a few things about me, कि मेरे बारे में कुछ बातें कहने के लिए। तो पूरा सेंटेंस मेरा यहाँ पर क्या बना, मेरे पापा को एक शो में आमंत्रित किया गया था और उन्हें मेरे बारे में कुछ बातें कहने के लिए कहा गया था। My dad was invited in a show and he was asked to say a few things about me. ये वो वाक्य है जो वो सबको सुनाते हैं। दो सेंटेंसेस है। पहला, ये वो वाक्य है, ठीक है, ये वो वाला वाक्य है, तो ये हो गया मेरा सिंपल प्रेजेंट। किसकी बात करें हैं? मेन वर्ड, और वो क्या है, किसकी बात करें? ये this main word is, वो वाक्य, द इंसिडेंट, ठीक है, जो दैट वो सबको सुनाते हैं। अब कोई वाक्य सुनाना, कहानी सुनाना, इसको हम बोलते हैं नैरेट करना, कि भाई देखो ऐसे हुआ, फिर वैसे हुआ, फिर ये हुआ। सो ऐसी चीज़ों में ना जो सही वर्ड होता है वो है नैरेट करना, ठीक है। वो सबको सुनाते हैं, ये हो गया ता है ती है आ रहा है प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस, ठीक है। डूअर मेन वर्ड एक्शन ही लगेगा, डूअर कौन है? वो, ही, मेन वर्ड लगेगा डज, ठीक है। एक्शन आया यहाँ पे नैरेट करना, so he does narrate, does छुपेगा नैरेट में, क्या बन जाएगा? नैरेट्स, ही नैरेट्स, वो सुनाते हैं सबको, टू एवरीवन। सो पूरा सेंटेंस क्या बना, ये वो वाक्य है जो वो सबको सुनाते हैं। This is the incident that he narrates to everyone. वो मुझे एक दिन स्कूल से लाए। अब देखो स्कूल से किसी को लेकर आना, इस चीज़ के लिए हम फैच का यूज़ करते हैं, फैच, ठीक है। किसी को लेकर आने के लिए, अब कोई चीज़, कोई चीज़ लेकर आने तो ब्रिंग का यूज़ हो जाता है, लेकिन वैसे स्कूल से लेकर आना कहीं से किसी इंसान को, तो फैच का यूज़ हम ज़्यादा कॉमन है, ठीक है। सो वो मुझे एक दिन स्कूल से लाए, कौन सा सेंटेंस है? पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ठीक है। Doer main word action, doer कौन है? वो, ही, मेन वर्ड लगा डिड, एक्शन क्या है? फैच, डिड छुपा फैच में, फैच्ड बन गया। ही फैच्ड मी, ठीक है, वो मुझे लेकर आए फ्रॉम स्कूल, स्कूल से एक दिन, वन डे। अब ये वन डे कई जगह लग सकता है, ये चीज़ ना बहुत ही कंफ्यूज करती है लोगों को, लेकिन इतना कंफ्यूज होने की ज़रूरत ही नहीं है। मैंने वही बोला है, ज़्यादा ग्रामर में मत घुसो, ठीक है। एक बेसिक जो रूल लग रहा है वो सही होना चाहिए, आपकी जो स्ट्रक्चर्स हैं वो सही होने चाहिए, बात जो समझ में आ रही है वो सही होनी चाहिए, फिर ज़्यादा मत घुसो। तो जैसे यहाँ पर बनाया ना, इस वन डे को आप कई जगह ला-, लगा सकते हो। जैसे स्टार्टिंग में one day, uh, he fetched me from school, end में लगा सकते हो he fetched me from school one day, ठीक है। एक्शन से पहले लगा सकते हो he one day fetched me from school. अब एक्शन के बाद भी लगा सकते हो he fetched me one day from school. अब जो एक्शन के बाद लगा ये ज़्यादा ठीक नहीं है, लेकिन अब Raveen tandon ने ऐसे ही बोला तो मुझे ऐसे ही लिखना पड़ा। कायदे में देखा जाए तो ये मुझे इतना सही नहीं लगा। ये वन डे ना या तो शुरू में या फिर एंड में या फिर एक्शन से पहले, इन तीन जगह लगा दे तो शायद सही होता, ठीक है। So he fetched me one day from school, वो मुझे एक दिन स्कूल से लाए।
और मैं बहुत छोटी थी, ये तो सिंपल सेंटेंस है, और के लिए एंड लगाया, मैं बहुत छोटी थी, सिंपल पास्ट सेंटेंस है, इसके अंदर कुछ एक्शन नहीं है, मैं बहुत छोटी थी। सो, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या था, मैं की बात चल रही है, आई, मेन वर्ड वॉज। अब मैं क्या थी, बहुत छोटी, सो वेरी यंग, ठीक है, I was very young, लगभग छः सात साल के करीब रही होंगी, ठीक है। अब ये जो रही होंगी, इस चीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं, मतलब उस समय में रही होंगी, ठीक है। Must have been, must have been, may have been, might have been, ठीक है। He might have been, he might have been upset, वो शायद उदास रहा होगा उस टाइम पे, इस तरीके से, ठीक है। अब अगर मैंने बोला he might be upset, ये हो गया मेरा प्रेजेंट की बात कि वो शायद उदास है, ठीक है। अगर मैं पास्ट के बारे में बात कर रहा हूँ ना कि यार वो ज़्यादा बात नहीं कर रहा था, शायद वो उदास होगा उस time, so he must have been upset that time, इस तरीके से बात करते हैं। सो, uh, लगभग छः सात साल के करीब रही होंगी, सो मस्ट हैव बीन रही होंगी अराउंड सिक्स और सेवन ईयर्स ओल्ड, ठीक है। सो पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना यहाँ पे, <clears throat> और मैं बहुत छोटी थी, लगभग छः सात साल के करीब रही होंगी, and I was very young, must have been around six और सेवन ईयर्स ओल्ड। कुछ समस्या के बारे में सलाह लेने के लिए उन्हें एक मैकेनिक के पास जाना था। अब देखो कोई चीज़ करनी है, ठीक है, मुझे ये करना है, मैंने कई बार बताया हुआ है क्या क्या चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं, need to, have to, has to, want to, ठीक है, इन चीज़ों को, या फिर is am to, are to, इस चीज़ों को, इन चीज़ों को हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये डिपेंड करती हैं हमारी चीज़ों के ऊपर कि अगर मैं कोई चीज़ करना चाहता हूँ कि मुझे घर जाना है और मैं चाहता हूँ, I want to, मजबूरी है I need to, sorry मजबूरी है I have to, अगर ज़रूरत है I need to, ठीक है। अब घर पे कोई इमरजेंसी आ गई तो मेरी ज़रूरत है वो, so I need to go यार। अगर मजबूरी है कि मम्मी बुला रही है या घर पे जाना है, I have to, इस तरह से। सो, कुछ समस्या के बारे में सलाह लेने के लिए उन्हें मैकेनिक के पास जाना था। अब ये तो ये हो गया पास्ट का कि उन्हें कोई चीज, उन्हें कोई काम करना था। अब यहाँ पे नीड टू का भी यूज़ किया जा सकता है, ठीक है, और यहाँ पर have to, हैज़ टू का भी यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि मजबूरी होगी कि भाई जाना है, मन तो है नहीं, ठीक है। सो यहाँ पर जो यूज़ किया गया हैड टू का यूज़ किया गया कि पास जाना था, सो हैड टू विजिट, ये मेरा एक्शन है, सॉरी हैव टू विजिट, ये मेरा एक्शन है, हैव टू विजिट। सेंटेंस कौन सा है, past indefinite, doer main word action, doer कौन है, ही, मेन वर्ड लगा did, action क्या है, हैव टू विजिट, ठीक है। अब डिड छुपा हैव के अंदर और वो बन गया had, so he had to visit, उनको जाना था किसके पास, he had to visit to a mechanic, एक मैकेनिक के पास जाना था कुछ समस्या के बारे में सलाह लेने के लिए, ठीक है। सो यहाँ पर के लिए वाला सेंस आ गया, या तो टू लगाओगे या फॉर लगाओगे। टू लगाओगे तो I N G मत लगाना, फॉर लगाओगे तो I N G लगा देना। सो किस लिए जाना था, फॉर कंसल्टिंग, सलाह लेना मतलब कंसल्ट करना, ठीक है। टेकिंग एडवाइस ये बहुत पुराना हो गया, कंसल्ट का यूज़ करो। So for consulting about a few problems, ठीक है, <clears throat> या प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम्स आएगा।
ठीक है। तो किसी मतलब कुछ समस्याओं के बारे में सलाह लेने के लिए अगर यहाँ टू का यूज़ करोगे, सो कंसल्टिंग में जो I N G है ये मत लगाना, to consult about a few problem, इस तरीके से सेंटेंस हमारा तब बन जाएगा। सो पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना, कुछ समस्या के बारे में सलाह लेने के लिए उन्हें एक मैकेनिक के पास जाना था। ऐसे जगह पे ना अगर मैं इसको सिंपल पास्ट में लगाऊँ सो सपोज टू का भी यूज़ कर सकते हैं, he was suppose to, ठीक है, he was suppose to visit to a mechanic for consulting about a few problem, ऐसे भी इस सेंटेंस को बना सकते हो, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल सही रहेगा। ठीक, तो सेंटेंस क्या बना, कुछ समस्या के बारे में सलाह लेने के लिए उन्हें एक मैकेनिक के पास जाना था, he had to visit to a mechanic for consulting about a few problems. <clears throat> मैं उनके बगल में बैठी थी, सिंपल सेंटेंस है ये, अगर आप चाहो तो पास्ट कॉन्टिन्यूस में बना सकते हो कि I was sitting next to him, बगल में बराबर में नेक्स्ट टू का यूज़ किया जाता है, कई बार मैं बता चुका हूँ, ठीक है। सो, अ, मैं उनके बगल में बैठी थी, I was sitting next to him, ये तो हो गया एक तरीका। दूसरा यहाँ पर जो रवीना ने बोला, इन्होंने इसको, इसको एक सिंपल पास्ट में बोल दिया और अपनी कंडीशन बता दी कि मैं वहाँ थी, ठीक है। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या था। सो, यहाँ पर मैं वहाँ थी, सो I was, अब मैं बैठी हुई थी, सो बैठी हुई, अब बैठने की कंडीशन में डाल दिया, सो सीटेड, ठीक है, I was seated, मैं बैठी हुई थी ऐसे, so I was seated next to him, ठीक है, ये इस तरीके से भी सेंटेंस बन जाता है, ठीक है। I was seated next to him, मैं उनके बगल में बैठी हुई थी। वो कार से बाहर निकले और वो उससे बात करने में व्यस्त थे, ठीक है। सो पहला जो सेंटेंस है वो कार से बाहर निकले, सेंटेंस कौन सा है, सेंटेंस है आपका past indefinite. So doer main word action, doer कौन है, वो ही, मेन वर्ड did, action क्या है, बाहर निकलना, गेट आउट, ठीक है जी। अब यहाँ पर <clears throat> क्या हुआ, यहाँ पर डिड छुपा गेट के अंदर, क्या बन गया, गॉट, he got out, वो बाहर निकले किससे, कार से। So he got out of the car, he got out of the car, वो कार से बाहर निकले और वो उससे बात करने में व्यस्त थे, ठीक है। ये कौन सा सेंटेंस है, ये भी आपका सिंपल, ये हो गया आपका सिंपल पास्ट कि वो व्यस्त थे उससे बात करने में, ठीक है। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या थे, सो मतलब वो <clears throat> ही मेन वर्ड वॉज, ठीक है। अब वो क्या थे, बिजी थे, व्यस्त थे, सो he was busy, किस चीज़ में, उससे बात करने में। अब नानी ने वाला सेंस आ गया बात करने में, so he was busy talking to him, ठीक है, उससे बात करने में। तो पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना, वो कार से बाहर निकले और वो उससे बात करने में व्यस्त थे। He got out of the car and he was busy talking to him. बातचीत के बीच अचानक मैकेनिक मुड़ता है, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस है इन्होंने इसी तरीके से बनाया, तो ये बना प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर कि बातचीत के बीच अचानक मैकेनिक मुड़ता है, किसी चीज़ के बीच मिड का यूज़ हो जाता है। In middle of the conversation आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, मिडल ऑफ समथिंग को हम लगा के हटा के मिड डैश और वो चीज़ लगा देते हैं, ठीक है। जैसे मिडल ऑफ द मैच, एक हो गया मिड मैच, ठीक है। सो बातचीत के बीच इन मिड कॉन्वर्सेशन, ठीक है, इन मिड कॉन्वर्सेशन अचानक मैकेनिक मुड़ता है, सडनली, ठीक है।
अब सेंटेंस बचा मैकेनिक मुड़ता है, ये सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट, ता है ती है भी आ गया। मैकेनिक मुड़ता है, डूअर मेन वर्ड एक्शन, क्योंकि मुड़ना एक्शन है, सो यहाँ पर कौन मुड़ता है, मैकेनिक, ठीक है। So the mechanic, main word क्या लगेगा, डज, क्योंकि सिंगुलर है ना, सो डज। एक्शन क्या है, मुड़ना, सो टर्न अराउंड या फिर टर्न का यूज कर सकते हैं, ठीक है। So the mechanic does turn, does छुपा टर्न में, टर्न्स बन गया, ठीक। <clears throat> बातचीत के बीच अचानक मैकेनिक मुड़ता है। In mid conversation suddenly the mechanic turns और मेरे पिता से कहता है। अब ये भी सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट है, और के लिए एंड लगा दिया, मेरे पिता से कहता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो डूअर है उस पर इतना ध्यान नहीं दिया, ठीक है। तो डूअर को आप मान लो, इमेजिन कर लो कि लगा हुआ है ही। मेन वर्ड डज, एक्शन है कहना से, डज छुपा से में सेस बन गया, ठीक है। मेरे सेस टू my father, मेरे पिता से कहता है, ठीक है। डूअर लगाओ तो लगा सकते हो, सेंटेंस को कंप्लीट करने में आपको ईजी रहेगा। And he says to my father, और वो मेरे पिताजी से कहता है, सर क्या वो आपकी बेटी है। अब ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस कौन सा है, सिंपल प्रेजेंट है और उसमें सवाल पूछा जा रहा है, और सवाल वो है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ। तो इसमें क्या होता है, मेन वर्ड सबसे पहले आ जाता है। अगर सेंटेंस बनाने में प्रॉब्लम हो, सबसे पहले उसको सिंपल बना लो, वो आपकी बेटी है, so that is your daughter, ये ऐसे ही बनेगा, that is your daughter. अब जब मुझे पूछना है क्या वो आपकी बेटी है, तो इज सबसे पहले आ जाएगा, क्योंकि that is your daughter. अब जो मेन वर्ड है वो इज है, इज सबसे पहले आ जाएगा, so is that your daughter, ठीक है, is that your daughter, क्या वो आपकी बेटी है, ऐसे बन गया। सो पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना यहाँ पे, और मेरे पिता से कहता है सर क्या वो आपकी बेटी है, and says to my father sir is that your daughter, जो पत्थर फेंक रही है। अब यहाँ पर जो मेरा डूअर है वो है जो, क्योंकि सेंटेंस में एक्शन है पत्थर फेंक रही है, ये सेंटेंस है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, जो पत्थर फेंक रही है, डूअर है मेरा जो, और जो कौन है, एक इंसान, सो हु लगेगा, ठीक है। So doer main word action की फर्स्ट फॉर्म में I N G, doer कौन है, जो, who, main word is, action है फेंकना, थ्रो, थ्रो में I N G लग जाएगा क्योंकि कॉन्टिन्यूअस सेंटेंस है। Who is throwing the stones, जो पत्थर फेंक रही है। अगर ये सवाल होता पत्थर कौन फेंक रहा है या कौन पत्थर फेंक रही है, तब भी सेंटेंस सेम ही रहता, who is throwing the stones. लेकिन ये जो चीज़ है ये अंडरस्टूड होती है, कॉन्वर्सेशन में समझ में आ जाता है। <clears throat> मैं वहाँ खड़े कुछ लड़कों पर पत्थर फेंक रही थी, मतलब मैं कुछ लड़कों पर पत्थर फेंक रही थी, वहाँ खड़े हुए लड़के वहाँ खड़े हुए थे, इस तरीके से। सो, मैं पत्थर फेंक रही थी, past continuous sentence, doer main word action की फर्स्ट फॉर्म में I N G, doer कौन है, मैं, I, main word was, action क्या है, थ्रो, थ्रो में I N जी लगा, I was throwing, क्या फेंक रही थी, पत्थर, stones, I was throwing stones, कुछ लड़कों पर, ऑन सम बॉयज, वहाँ खड़े हुए, अब कोई चीज़ करते हुए, जैसे मैं बोलूँ मैंने उसको खेलते हुए देखा, so I saw him playing, ठीक है। अब प्ले में आईएनजी लग गया कि उसको करते हुए, सो वहाँ खड़े हुए स्टैंडिंग there, ING लग जाता है। मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने बताया हुआ कि आईएनजी कहाँ कहाँ अलग अलग तरीके से लगता है, सो वो अगर आपने नहीं देखे तो प्लीज़ वो भी जाकर देख लो, बहुत यूजफुल वीडियो है। मैं वहाँ खड़े कुछ लड़कों पर पत्थर फेंक रही थी, I was throwing stones on some boys standing there. <clears throat> अब ये यहाँ तक ना इसकी जो कहानी है वो ख़त्म हो गई, यहाँ पर यहाँ तक जो चल रहा था वो यहीं पे ही ख़त्म हो गया। अब इसके आगे भी जो कहानी थी ना वो इतनी कुछ मज़ेदार नहीं थी, बोरिंग सी हो रही थी। सो इसके आगे जो मैंने अभी जो मैंने सेंटेंस subtitles जोड़े हैं वो थोड़ा अलग कॉन्टेक्स्ट में इनसे सवाल पूछा गया था Akshay Kumar को लेकर, क्योंकि इन दोनों का पहले रिलेशन रहा था काफ़ी टाइम पहले, सबको पता है, ठीक है। तो उस चीज़ से रिलेटेड थोड़े सवाल आ रहे थे तो मुझे वो थोड़े ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगे और उसमें जो सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर्स थे वो भी मुझे थोड़ा अच्छा लगा, दो तीन सेंटेंसेस काफ़ी अच्छे लगे। सो मैंने कहा चलो ठीक है यहाँ से उठा लेते हैं, तो कन्फ्यूज़ मत होना कि यहाँ पर तो अभी एक कहानी चल रही थी दूसरी कहाँ से आ गई। अब यहाँ पर सवाल पूछा गया था Akshay Kumar को लेकर, तो उस चीज़ के ऊपर ही इन Raveen tandon यहाँ पर बोल रही हैं। आजकल कॉलेज में लड़कियाँ हफ्ते के हिसाब से बॉयफ्रेंड बदल रही हैं, ठीक है। अब ये सेंटेंस कौन सा है, ये है आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, क्योंकि यहाँ पर बदलना भी एक्शन है और रहा है रही आ रहा है, सो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस एक्शन है। सो आजकल कॉलेज में, ठीक है, अब यहाँ पर ऐसे सेंटेंसेस में ना आप ये देखा करो कि डूअर कहाँ पे है, डूअर से सेंटेंस कहाँ शुरू हो रहा है। अगर ये भी समझ में ना आए कि डूअर से कहाँ से शुरू हो रहा है तो पहले एक्शन पकड़ो। एक्शन क्या है, बॉयफ्रेंड बदल रही हैं, कौन बदल रही हैं अब वो ढूंढो। लड़कियाँ हफ्ते के हिसाब से लड़कियाँ बदल रही हैं, तो डूअर है लड़कियाँ, तो यहाँ से मेरा सेंटेंस स्टार्ट हुआ। ये है मेरा सेंटेंस जहाँ से स्टार्ट हो रहा है। इससे पहले क्या है, आजकल कॉलेजेस में, आजकल कॉलेज में। अब ये जो टर्म बची आप इसको चाहो तो सेंटेंस के शुरू में लगा सकते हो, चाहो तो एंड में लगा सकते हो, दोनों तरीके ठीक है, मैं दोनों तरीके से बताऊंगा, ठीक है। सो पहले मैंने सबसे पहले लगा दिया आजकल कॉलेज में, now days in colleges, ऐसे बना सकते हो, लड़कियां हफ्ते के हिसाब से बॉयफ्रेंड बदल रही हैं। डूअर मेन वर्ड एक्शन के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, सो डूअर कौन है, लड़कियां, girls. Main word are, action है बदलना, चेंज, चेंज में आईएनजी, गर्ल्स are changing अपने boyfriends, their boyfriends by the week, हफ्ते के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर किसी चीज़ के हिसाब से ना बाय the का यूज हो जाता है, ठीक है। So nowadays in colleges girls are changing their boyfriends by the week. Second तरीका हो गया girls are changing their boyfriends by the week nowadays in colleges. दूसरा है यहाँ पर now days, आजकल लड़कियां कॉलेज में बदल रही हैं, इस तरीके से सेंटेंस ले लिया। सो गर्ल्स इन कॉलेजेस, लड़कियां कॉलेजेस में बदल रही हैं, आर चेंजिंग। तो यहाँ पर जो डूअर पकड़ लिया वो पूरा डूअर पकड़ लिया, लड़कियां कॉलेजेस में, ठीक है, या फिर कॉलेजेस में लड़कियां, ये पूरा डूअर पकड़ लिया, ठीक है। तो ये आपकी चॉइस है, अगर आप चाहो तो पूरा डूअर पकड़ लो इस तरीके से कि लड़कियां कॉलेजेस में, ठीक है, चाहो तो कॉलेजेस में टर्म अलग रख दो। So nowadays in colleges, ये, ये तो हो गया अलग से।
गर्ल्स इन कॉलेजेस, कॉलेजेस में लड़कियां, ये हो गया मेरा पूरा डूअर, ठीक है। तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सो सेंटेंस क्या बना, आजकल कॉलेज में लड़कियां हफ्ते के हिसाब से बॉयफ्रेंड बदल रही हैं। Nowadays girls in colleges are changing their boyfriends by the week. <clears throat> बात बिगड़ जाती है, रिश्ते नहीं चलते। सो बात बिगड़ जाती है, इसको कैसे बनाओगे, ठीक है। सिंपल है, थिंग्स गो रॉन्ग, ठीक है, थिंग्स गो रॉन्ग, ठीक है। थिंग्स मतलब मैंने बोला हुआ है कि कई बार जब बातों वाला सेंस आ जाए ना, जैसे यार मैं बोला यार ऐसी बात नहीं है, so this is not the thing, this is not the case. तो थिंग का यूज ना बातों के तौर पे काफ़ी ज़्यादा आ जाता है, ठीक है। तो थिंग्स बिगड़ जाती हैं, गेट स्पॉइल्ड, गो रॉन्ग, आप इन चीज़ों को लगा सकते हो। सो थिंग्स गो रॉन्ग, बातें बिगड़ जाती हैं, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस बनाया है ये बनाया है इन्होंने प्रेजेंट इंडेफिनिट के सेंस में, क्योंकि बिगड़ जाना यहाँ पर एक एक्शन है। सो कौन बिगड़ जाती है, बातें। किसकी बात कर रहे हैं, main word, sorry doer, main word action. Doer कौन है, कौन बिगड़ जाती है, बातें, थिंग्स। अब थिंग्स क्या है, प्लूरल है, उसके साथ क्या लगेगा, मेन वर्ड do. Action क्या है, बिगड़ जाना, गो रॉन्ग। अब डू छुपा, गो के अंदर कोई चेंज नहीं आया। अगर यहाँ पे सिंगुलर बात चलती कि बात बिगड़ जाती है, so the thing goes wrong आ जाता, क्योंकि फिर उसमें डज छुपता, ठीक है। बात बिगड़ गई, थिंग्स वेंट रॉन्ग, ऐसे। सो बात बिगड़ जाती है, थिंग्स गो रॉन्ग, रिश्ते नहीं चलते। अब ये क्या है, यहां पर एक छोटी सी गलती हो गई जी, पकड़ ली क्या गलती, पकड़ ली क्या किसी ने? <laughs> अगर किसी ने पकड़ लिया तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। मैं, आ, मैंने इस वीडियो में जानबूझ के गलती नहीं करी थी, ये गलती हुई है। अब मैं चाहता हूँ इस गलती को सुधारने की जगह आप लोग अगर यहाँ तक मेरी बात सुनते हो यार, या मुझे पता है कमेंट्स आएंगी, लोग रिप्लाई करेंगे। अगर हज़ार लोग देखते हैं तो उसमें से दस पंद्रह लोग होते हैं जो मेरी वीडियो को पूरा ध्यान से देखते हैं, तो वो दस पंद्रह लोग कमेंट करेंगे, यहाँ पर गलती बता देना क्या है। मैं इस सेंटेंस को ना सही कर रहा हूँ ना पूरा कर रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम बिल्कुल बात नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, मतलब बट it doesn't mean, ये मतलब नहीं रखता है, लेकिन के लिए बट लगाया साइड में रख दिया, ये मतलब नहीं रखता है। So doer main word not और एक्शन, ठीक है। अभी हम मतलब रखना एक एक्शन है, मीन। सो डूअर कौन है, ये, इट मेन वर्ड डज, उसके साथ नॉट, एक्शन क्या है, मतलब रखना, मीन। इट डजेंट मीन, इसका मतलब ये नहीं है, ये, ये मतलब नहीं रखता है कि हम बिल्कुल बात नहीं करेंगे। की के लिए दैट लगाया, हम बिल्कुल बात नहीं करेंगे। बिल्कुल के लिए आ जाता है एट ऑल, ठीक है, एट ऑल याद रखना, हम बिल्कुल बात नहीं करेंगे। फ्यूचर इंडेफिनिट सेंटेंस है, डूअर मेन वर्ड नॉट और एक्शन। डूअर कौन है, हम, वी, मेन वर्ड विल, उसके साथ नॉट, एक्शन क्या है, बात करना, talk. We will not talk, will not को मर्ज करके वोंट बना दिया, वी वोंट टॉक, बिल्कुल भी, एट ऑल, ठीक है। सो पूरा सेंटेंस मेरा क्या बना यहाँ पे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम बिल्कुल बात नहीं करेंगे, but, but it doesn't mean that we will not talk at all.
मैं अक्षय से बहुत प्यार करती थी, ठीक है, मैं अक्षय से बहुत प्यार करती थी। अब ये सेंटेंस चाहो तो हम पास्ट इंडेफिनिट के सेंस में बना सकते हैं। I loved Akshay a lot, ठीक है। कोई चीज़ किया करते थे, मैंने बताया तीन चीज़ें अलग थी हैं, एक तो वुड लग जाता है, एक यूज टू लग जाता है और एक सिंपल पास्ट इंडेफिनिट वाले सेंस में बन जाता है। तो यहाँ पर जो यूज़ किया गया वो यूज टू का यूज़ किया गया है, ठीक है। So I use to love Akshay a lot, मैं अक्षय को बहुत प्यार करती थी, मैं अक्षय से बहुत प्यार करती थी। हम दोनों ने खुशी खुशी शादी कर ली है, मतलब अलग अलग, वो वाली बात नहीं है, मतलब खुशी खुशी हम दोनों ने, अब हम दोनों शादीशुदा हो चुके हैं उस तरीके से है। सो अब के लिए नाव लगाया, हम दोनों ने खुशी खुशी शादी कर ली है। अब अगर चाहो तो इस सेंटेंस को आप प्रेजेंट परफ-, हाँ, प्रेजेंट परफेक्ट में बना सकते हो। या है, ई है, ई है, और वो चुका है वाले सेंस में आ जाता है कि हम दोनों खुशी खुशी शादी कर चुके हैं। सो वी हैव गॉट भी लगा सकते हो, we have got happily married या we have happily got married, इस तरीके से आप बना सकते हो सेंटेंस को। लेकिन यहाँ पर जो इन्होंने बोला है, इन्होंने बोल दिया इसको सिंपल प्रेजेंट में। सो, जैसे वहां पर बोला था ना आई वॉज सीटेड, ठीक है, आई वॉज सिटिंग की जगह एक्शन की जगह सिंपल में ले लिया, सेम यहां पर हुआ है। सो वी बोथ, हम दोनों, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, तो इन्होंने शादीशुदा वाली कंडीशन में डाल दिया। शादीशुदा के लिए मैरिड लगाते हैं कि अब हम दोनों शादीशुदा हैं, ठीक है। सो डू, अ, किसकी बात करें, हम दोनों, we both, main word are. अब हम क्या है, खुशी खुशी शादीशुदा, सो मैरिड, अब खुशी खुशी हैप्पीली मैरिड, ठीक है। सो अब हम दोनों खुशी खुशी शादी, अब हम दोनों ने खुशी खुशी शादी कर ली है, मतलब अब हम दोनों खुशी खुशी शादीशुदा हैं। Now we both are happily married. अब मैं फिर बता रहा हूँ अलग अलग, इन दोनों ने आपस में शादी नहीं करी है, ठीक है। सो ये थी आज की वीडियो, ठीक है। अब सेंटेंसेस और मैं ऐड कर देता तो वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती, इसलिए मैंने कहा चलो ठीक है यहीं पर ही ख़त्म करते हैं। आई होप चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट है, कोई भी आपको क्वेरी है, आप कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.